जीवन मंत्रा योग ध्यात्म और आईरवेद की वो त्रिवेणी है जिससे आपका जीवन बनेगा स्वस्थ और निरो दोस्तो जीवन मंत्रा को आप लोग आज ही सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए और शेयर कीजिए क्योंकि जीवन मंत्रा के जो नुस्खे और तरीके होते हैं वो एक्सपर्ट्स की राय के मताविक होते हैं इसलिए चैनल को आज और अभी सब्सक्राइब कर लें आप चाहते हैं कि नॉटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले साथ ही आपको ऐसी बिमारियां दे देगी जैसे भूक में कमी, पाचन क्रिया की गड़वडी, सीने में जलन, घवराहट, चिरचड़ापन और तो और कैंसर जैसी बिमारियां भी इससे हो सकती हैं तो प्लीज आज से ही वीडियो देखने के बाद आप सुभह चाह पीना खाली पेट बंद कर दीजिए तो हम देख लेते हैं कि इससे हमें क्या-क्या नुकसान हो सकते हैं सबसे पहले बात करेंगे प्रोस्टेट कैंसर की मामूली सा चाय का कब पुरुषों के लिए अच्छी खासी परिशानियां पैदा कर सकता है इससे पुरुषों को प्रोस्टेट समंदी बिमारी हो सकती है दूसरा है मिचली का होना खाली पेट चाय का सेवन करने से बॉयल जूस की प्रक्रिया अनियमित हो जाती है इसे सारा दिन पेट फूला फूला महसूस होता है इसलिए आपको चेताबनी दी जाती है कि सुबह सुबह खाली पेट चाय पीने से आप बचिये अगला है थकान हाला कि चाय में टलने वाला दूद हेल्दी होता है लेकिन वो अलग से अगर आप पीओगे तो ही हेल्दी होगा दूद वाली चाय आपके लिए परिशानी का सबब बन सकती है चाय पीने से थकान महसूस होने लगती है अगर दिन भर की थकान से आप बचना चाते हैं तो सुबह खाली पेट चाय को अवोइड कीजिए अगला है चिर्चिड़ापन अगर आपका सुभाब चिर्चिड़ा होता जा रहा है बिना वज़े आपको गुस्सा आता है तो आप सुबह की चाय पीना बंद कर दीजिए आप गलती से भी खाली पेट चाय आज के बाद नहीं पीएंगे अगली है पेट फूलने की समस्या दिन में एक बार चाय पीने से ठकावट दूर हो जाती है लेकिन बिना कुछ खाली पेट चाय पीने से आपको परिशानी हो सकती है इससे आपके पेट में भारीपन होने के साथ साथ आपका पेट धीरे धीरे फूलने भी लगेगा अगला है मोटापा चाय भी मोटापे का कारण बनती है इसके इस्तिमाल से होने वाली चीनी और पत्ती शरीर में चर्वी बढ़ाने का काम करती है और इससे मोटा पा बढ़ने लगता है बात करेंगे पेट में अलसर की आप अगर खाली पेट यानि बैट टी लेने के शौकीन है तो प्लीज आज से बंद कर दीजे क्योंगी ये तरीका आपके पेट में अलसर की वज़े बन सकता है जब दोस्तों आपको इतने सारे नुकसान हैं तो आप चाय के साथ पहले बिस्किट खा लीजिए और कोई टोस्ट ले लीजिए तब आप चाय पीजिए जीवन मंत्रा में आज इतना ही फिर मिलेंगे एक नई विशे के साथ तब तक के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें और शेयर करें